हाँ जी, तो CLASS 10TH का हमने चैप्टर नंबर 5 स्टार्ट किया था, ARITHMETIC PROGRESSIONS, ठीक है। मैंने आपको पहले उसका कुछ इंट्रोडक्शन दिया था पहले वाले वीडियो में। तो इस वाले वीडियो में हम एक्सरसाइज 5.1, अ, जो है, अ, चैप्टर नंबर 5 की सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है। जो इसका क्वेश्चन नंबर 1 है, अ, that is, in which of the following situations does the list of numbers involved make an arithmetic progression and why? ठीक है, यहाँ पे कुछ सिचुएशंस दे के रखी है, हमने उनको एनालाइज थोड़ा सा करना है और ये चेक करना है कि कौन सा लिस्ट ऑफ नंबर्स बनेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग हमने फिर देखना है क्या वो list of numbers, uh, arithmetic progression बनाते हैं कि नहीं बनाते, ठीक है। तो पहली सिचुएशन यहाँ पे है, the taxi fare after each kilometre when the fare is rupees 15 for the first kilometre and rupees 8 for each additional kilometre, ठीक है। मान लो कि आपको, अ, ट्रैवल करना है, जब आप, अ, पहला किलोमीटर ट्रैवल करते हो पहला, अ, then you are to suppose to pay, आपको 15 रुपये देने पड़ेंगे टैक्सी फेयर। उसके बाद जितने किलोमीटर्स आप आगे जाओगे, मान लो कि आपने 1 किलोमीटर, अ, का सफ़र किया, अब यहाँ तक आपको खाली 15 रुपये देने हैं। आपने 2 किलोमीटर्स का ट्रेवल किया तो आपको 15 और उसके साथ 8 एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, 8। दैट मीन्स कि उसके बाद 1 किलोमीटर के बाद जितने किलोमीटर आप, अ, चलोगे उन पे हर किसी किलोमीटर पे आपको 8-8 रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि क्या ये सिचुएशन जो लिस्ट ऑफ नंबर्स आपको देगी, क्या ये एपी बनाएगी कि नहीं बनाएगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा, ठीक है, अ, इसका एक्सरसाइज का। तो इसको देखते हैं पहले। It is, uh, question number 1, अ, का पहला पार्ट रहेगा, ठीक है। अब मैं ऐसे लिख रहा हूं जो वहां से देखे, given is taxi fare for first kilometre is equal to rupees 15, ठीक है। तो उसके बाद जो सिचुएशन देखी रखी है, taxi fare for 2 kilometers that will be equal, अब पहले के लिए तो 15, उसके बाद आगे चलोगे एक और किलोमीटर तो उसके 8, तो टोटल में 23। इसी तरीके से taxi fare for 3 kilometers will be equal, पहले के लिए 15, फिर जब दूसरे के लिए 8, फिर तीसरे के लिए भी आपको 8 देने पड़ेंगे, दैट विल बिकम टोटल में 31। ठीक है, तो ये ऐसे ही चलता जाएगा। जो हमारे पास लिस्ट ऑफ नंबर्स आएगा, सो लिस्ट ऑफ नंबर्स इज क्या आएगा आपके पास, 15, देन 23, 31, उसके बाद आपके पास आएगा 39, ऐसे चलोगे तो 47, ऐसे चलते चलो। ठीक है, ये हमारे पास लिस्ट ऑफ नंबर्स है। अब इस पे हम डेफिनेशन ऑफ क्या लगाएँगे, ARITHMETIC PROGRESSION। ठीक है, वो चेक करेंगे। हियर 23 minus 15 is 8, 31 minus 23 is again 8, 39 minus 31 that's again 8, वैसे ही चलता है। ठीक है, तो इसका मतलब लिस्ट ऑफ नंबर्स, फिर पहली टर्म को छोड़ के जब हम डिफरेंस निकालेंगे एक टर्म की उसकी प्रीसीडिंग टर्म के साथ, दैट इज 23 विद 15, 31 एंड 23, 39 एंड 31, वो अगर सेम फिक्स्ड कांस्टेंट आ रही है तब हम बोलेंगे कि it's the list of numbers form an AP। यहाँ पे लिखेंगे हम 10 by definition of AP, Given list forms an AP. Reason क्या रहेगा? As difference is same, और वो डिफरेंस कितनी है? आठ। ठीक है, तो ये रहा पार्ट नंबर वन। तो इसके बाद जो पार्ट सेकंड है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन का, the amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one by fourth of the air remaining in the cylinder at a time. ठीक है, आपके पास कोई सिलेंडर दे के रखा है, उसमें जो है एक वैक्यूम पंप जो सिलेंडर में हवा है उसको रिमूव कर रहा है। ठीक है, लेकिन सिचुएशन क्या बन रही है, अगर मान लो कि उसमें पहले सिक्सटीन लीटर्स, अ, एयर प्रेजेंट था, तो जब वैक्यूम पंप पहली बार वो एयर रिमूव करेगा, that will remove sixteen by four. ठीक है, दैट इज वो जो रिमूव करेगा वो करेगा रिमूव फोर लीटर्स। ठीक है, मैं आपको ये समझा रहा हूँ यहाँ पे, मैं लिखूँगा ये पार्ट सेकंड रहेगा हमारा इसका। Let volume of air in cylinder be equal to V liters. ठीक है, हम मानते हैं कि स्टार्ट में जो, अ, एयर प्रेजेंट था सिलेंडर में वो V लीटर्स था। ठीक है, आफ्टर फर्स्ट रिमूवल After first removal volume of air is equal, अब पहले v था, आपने रिमूव किया v by four, that means अब कितना बचेगा v माइनस जो ओरिजिनली था और फिर जितना आपने रिमूव किया वो माइनस करोगे, that will be three V by four litres. ठीक है। आफ्टर सेकेंड रिमूवल जब वैक्यूम पंप फिर से काम करेगा, वॉल्यूम ऑफ एयर कितना आएगा, अब जितना आपके पास था that is three V by four minus उसका one by four, that is this much, तो that is three V by four minus three V upon four into four that is sixteen. अब इस मल्टीप्लाई करो आप इसको फोर से, that is four into three V upon four into four, ठीक है, that is three V upon sixteen. तो यहाँ पे आपके पास आएगा ट्वेल्व वी अपान सिक्सटीन, ठीक है, माइनस थ्री वी अपान सिक्सटीन, तो आपके पास कितना आएगा nine V upon sixteen litres रहेंगे, ठीक है, जब आपने सेकंड रिमूवल किया, ठीक है। अब मैं अगर एग्जांपल ले लूं, मैं आपको मान लो v बोल रहा हूं कि v आपके पास सिक्सटीन है, जब पहला रिमूवल हुआ तो आपने सिक्सटीन बाई फोर रिमूव किया, दैट इज फोर लीटर्स। तो उसके बाद जो, जो हमारा वॉल्यूम रहेगा, मान लो कि आफ्टर फर्स्ट रिमूवल, वो रहेगा सिक्सटीन माइनस फोर, That's how much, 12, ठीक है। अब जब आपने दूसरा रिमूवल किया वो तो 12 में से जाएगा ना, 12 में से 12 बाई 4 दैट इज 3, आपके पास 9 है। जब आप ये 16 यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे, यहाँ पे आपने 16 रखा, 16 माइनस 16 बाई 4 दैट इज 4 अगेन, तो 16 माइनस 4 कितना आएगा, दैट इज 12। जब आप यहाँ पे 16 रखोगे, 16 by 4 that will be 4 into 3 that's 12, ठीक है। आगे आप यहाँ पे आओगे, सेकंड रिमूवल हमारा 9 आया, तो यहाँ पे आप 16 रखोगे v की जगह, 16 और 16 कटेगा तो यहाँ पे 9, ठीक है। ये है इन जनरल, ये हमने एक एग्जांपल ली ताकि आपको इसका थोड़ा सा ना फील आ जाए। क्वेश्चन करने का तरीका ये रहेगा, ठीक है। तो आप बोलोगे सो लिस्ट ऑफ नंबर्स इज, क्या क्या आएगा आपके पास, v and then 3v upon 4 and then 9v upon 16, ऐसी, ठीक है। हियर लिस्ट ऑफ नंबर्स तो आ गए, अब हमने क्या निकालना है, डिफरेंस निकालनी है। हियर 3v by 4 minus v, 3v by 4 minus v कितना आएगा, it will be 3v minus 4v upon में 4, that will be negative v upon 4। साथ में जब आप करोगे 9v upon 16 minus 3v upon 4, इसको आप लिख सकते हो 9v upon 16 minus 4 से ऊपर मल्टीप्लाई करोगे डिनोमिनेटर को भी, तो यहाँ पे बारह वी अपान सिक्सटीन, तो यहाँ पे कितना आएगा 9 माइनस टू, दो आ गया नेगेटिव थ्री वी अपान सिक्सटीन। अब जो ये डिफरेंस है और ये डिफरेंस है, तो आप लिखोगे negative v upon 4 is not equal to negative three v upon sixty, ठीक है। तो जब डिफरेंस सेम नहीं है तो हम कंक्लूजन क्या निकालेंगे, that, uh, this list of numbers does not form an AP. So right, since Difference is not same, so list of given numbers does not form an AP. ठीक है, सो ये रहेगा, अ, पार्ट सेकंड इसका। ठीक है, जनरल में आप इस, इसको करोगे। So let's move to the part third of the question number 1। Part third बोल रहा है and the cost of digging, uh, a well after every meter of digging when it costs rupees 150 for the first meter and rises by rupees 50 for each subsequent meter. That means कि आपको एक कुआँ खोदना है, दैट्स वेल, ठीक है, तो जब आप उसका पहला जो मीटर है वो डिग करोगे तो वहाँ तक जो आपको पैसे देने पड़ेंगे वो 150 होगा। ठीक है, मान लो कि मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ। अब आपके पास बंदे आए, वो काम करेंगे, ठीक है, अब ये मान लो ये 1 मीटर है, जब वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे यहाँ तक खोद लेंगे तो आपको देने पड़ेंगे 150। उसके बाद वो जो एक और मीटर आएगा उस पे आपको देने पड़ेंगे कितने, 50। तो जब आप 2 मीटर्स, ये पहले 2 मीटर्स आप, अ, बोलोगे कि इनको खोद लो तो आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे, अ, आपको देने पड़ेंगे 200। तो ऐसे ही ये, अ, चलता जाएगा। आपको फिर एक और मीटर आप बोलोगे उनको खोदना तो आपको फिर से 50 रुपये देने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये ऐसे ही, उम, चलता जाएगा। ठीक है, तो तीसरा पार्ट रहेगा ये इस क्वेश्चन का, मैं लिखूँगा ऐसे गिवन कॉस्ट ऑफ डिगिंग, ठीक है, फर्स्ट मीटर is how much? Rupees 150. ठीक है। Then cost of digging 2 meters is equal to 150 plus 50, that is rupees 200. आगे लिख रहा हूं मैं, cost of digging 3 meters will be equal to rupees, पहले के लिए 150, दूसरे के लिए फिर 50, फिर 50, ठीक है। So this will be in total 250। तो ऐसे ही चलता जाएगा, ठीक है। So will write so list of numbers is, क्या आएगा आपके पास, 150, 200, 250, फिर ऐसे ही चलेगा 300, सो ऑन, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, here 200 minus 150 is 50. Now 250 minus 200 is again 50, and then you can write 300 minus 250 is again 50. तो ऐसे ही ये चलता जाएगा, ठीक है। तो जहाँ पहली टर्म को छोड़ के अब जब भी आप, अ, 200 की प्रीसीडिंग टर्म को डिफरेंस निकालोगे तो आपके पास 50 आ रहा है, 250 का उसकी प्रीसीडिंग टर्म 200 के साथ डिफरेंस निकालोगे that will be again 50, ठीक है। तो आप लिखोगे since difference is same, ठीक है, so by definition of AP given list. Forms an AP. ठीक है, तो ये रहा इसका पार्ट थर्ड। अब पार्ट फोर पे आते हैं इसके हम। The part number 4 is the amount of money in the account every year when rupees 10,000 is deposited at compound interest at 8% per annum. Per annum बोले तो पर ईयर, ठीक है। तो कोई बंदा है वो दस हजार रुपये मान लो किसी बैंक में डिपॉजिट कर लेता है, ठीक है। तो उसे बैंक वाले क्या करते हैं कि उसे आठ परसेंट उसका इंटरेस्ट देते हैं साल में, उसका आठ परसेंट पर एवरी ईयर। वो एक साल के लिए रख रहा है तो दस हजार के आठ परसेंट। लेकिन यहाँ पे बात है ये इंटरेस्ट सिंपल नहीं है, कंपाउंड है, ठीक है। आपने सिंपल और कंपाउंड तो पढ़ ही रखा होगा, ठीक है। अ, इसको सॉल्व करते करते मैं आपको वो भी समझा दूँ सिंपल और कंपाउंड में क्या डिफरेंस, ठीक है। Now the part number 4 of question number 1 is, ठीक है, we'll start the part number 4. I will write amount deposited is equal to rupees 10,000, ठीक है। फिर मैं यहां लिख रहा हूं अमाउंट आफ्टर 1 ईयर। अमाउंट कितना रहेगा एक साल के बाद? एक तो रहेगा जो दस हजार पहले ही थे और आठ परसेंट दस हजार के जो बैंक इंटरेस्ट देगा, ठीक है। तो ये कितना बनेगा ये हम कैलकुलेट करेंगे। ये आपके पास दस हजार प्लस ये दो जीरोज और ये दो जीरोज हम कर लेंगे, hundred into eight that will be eight hundred. तो जो आपके पास अमाउंट रहेगा एक साल के बाद वो दस हज़ार आठ सौ। तो आठ सौ रुपये दस हज़ार रुपये पे बैंक आपको इंटरेस्ट दे रहा है, ठीक है, at the rate of eight percent, ठीक है। फिर मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे अमाउंट आफ्टर टू इयर्स कितना बनेगा, अमाउंट आफ्टर टू इयर्स आपके पास आएगा, एक तो ये जो आपके पास इनिशियल अमाउंट था और इस पे आठ परसेंट का इंटरेस्ट, ठीक है। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे, ये और ये कट जाएगा। तो अब आप, आपको क्या करना है, वन हंड्रेड एट को मल्टीप्लाई करना है एट के साथ। अब आप मेरे तरीके से करोगे तो मैं इसको ऐसे करूँगा, ये दस हज़ार आठ सौ प्लस मैं लिख रहा हूँ सौ प्लस लिख रहा हूँ आठ और फिर आठ से मल्टीप्लाई बाहर, ये वन हंड्रेड एट हुआ। सो आपके पास आएगा दस हज़ार आठ सौ प्लस मल्टीप्लाई करोगे आठ सौ सिक्सटी फोर, तो ये आएगा आपके पास दस हज़ार आठ सौ, ये एट सिक्स फोर। अब इनको ऐड करोगे तो आपके पास कितना आएगा अमाउंट, मैंने जल्दी से कर लिया, आपको आना चाहिए। Four plus zero that's four, six plus zero is six, eight eight that is sixteen, एक कैरी है वो यहाँ पे। So this is the amount after two years, ठीक है। अब आप यहीं पे, अ, चेक करोगे, सो लिस्ट ऑफ नंबर्स, आप आगे भी ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हो, है ना, अ, जो है इंटरेस्ट कितना आएगा एंड देन अमाउंट कितना बनेगा, that is list of numbers आपके पास आएगा। आपने स्टार्ट किया था दस हज़ार से, ठीक है, फिर एक साल बाद आपके पास पैसे आए दस हज़ार आठ सौ और फिर ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ, ठीक है, ऐसे ये चलता जाएगा, ठीक है। So I will write here अगर मैं दस हज़ार आठ सौ में से दस हज़ार सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो आपके पास कितना बच रहा है? आठ सौ। और ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ में से दस हज़ार आठ सौ सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो आपके पास कितना बचेगा? Four minus zero that is four, six minus zero that six, and then six minus eight, तो you will just take it here, it's sixteen minus eight that is eight, and then one minus one, तो इतना ही। ये आठ सौ या आठ सौ चौंसठ सेम नहीं है, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे? Since difference is not same, so the list does not form an AP, ठीक है। तो ये रहा इसका लास्ट पार्ट। इससे हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है वो कंप्लीट। अब सिंपल और कंपाउंड के बारे में आपको थोड़ा बता दूं। मान लो कि अगर सिंपल इंटरेस्ट होता और आप इंटरेस्ट जो है उस पर कैलकुलेट करने जाते, तो जो स्टार्टिंग में आपका अमाउंट था मान लो कि दस हजार, ठीक है, तो हर साल आपको इंटरेस्ट इसी दस इन्हीं दस हजार रुपये कैलकुलेट करना था। लेकिन कंपाउंड में क्या होता है, आपने दस हजार डिपॉजिट किए, उस पर आपको एक साल के बाद इंटरेस्ट मिला आठ सौ, तो आपके पास जो आ, बचा वो है दस हजार आठ सौ, आपके पास पैसे आ गए दस हजार आठ सौ। अब कंपाउंड में ये होगा कि वो दस हजार आठ सौ ही पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करेगा अगले साल। सिंपल में क्या होता, सिंपल में अगले साल भी उसी इनिशियल जो आपने डिपॉजिट किया था प्रिंसिपल वैल्यू उसी पे इंटरेस्ट कैलकुलेट होता। तो ये मेन डिफरेंस है कंपाउंड और सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। होप आपको समझ आया होगा, ये थोड़ा सा आपने एट्थ क्लास में पढ़ रखा होगा, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं इसकी, ठीक है। तो question number two is write first four terms of the AP, ठीक है। When the first term A and the common difference D are given as follows, ठीक है। पार्ट नंबर ए में आप देख रहे हो A is given to be 10, D is given to be 10, ऐसे A is given to be negative 2, D is given to be 0। हमने क्या करना है, इसके पांच पार्ट हैं, ठीक है। मैं दो तीन आपको दिखाऊंगा, पहला दिखाऊंगा, देन दूसरा भी दिखाऊंगा, एंड फोर्थ दिखाऊं, फिर लास्ट वाला ये डेसिमल में है तो ये भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो हमने चार टर्म्स लिखनी है इसकी, ठीक है। पहली चार टर्म्स जो आएगी, so I will write question number 2 part first. अभी यहाँ पे गिवन है a that is 10 and the common difference d that is again 10। हमने कितने टर्म्स निकालनी है? पहली पांच टर्म, फर्स्ट फोर, चार टर्म्स निकालनी है। तो I will write we know that a n is equal to a plus, आपको याद होगा ये मैंने आपको सिखाया था ये कैसे है, ठीक है, n माइनस वन डी, और इसको बोला था जनरल टर्म, रिकर्शन पढ़ा था और जनरल पढ़ा था, ठीक है। तो हमने कितनी टर्म्स निकालनी है? पांच, अ, चार निकालनी है, मैं पांच बोल रहा हूँ, ठीक है। Now a one is your first term that is given to be a plus 1 minus 1 into d, that is 0 into d, that is a, और वो क्या है आपके पास, दैट इज 10, ठीक है। तो आ गई आपके पास पहली टर्म। अब आप यहाँ पे n में सब्स्टिट्यूट करोगे 2 यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लिखा क्या जाएगा, a plus 2 minus 1 d। Now a क्या है, a तो 10 है, 2 माइनस 1 कितना हुआ, 1 इंटू d, d कितना है 10, तो a2 आपके पास 20। इसी तरीके से आप यहाँ पे n की जगह क्या लिखोगे, 3, so you will get a plus 3 minus 1 and then d। अब a क्या है, 10, 3 माइनस 1 2, d कितना है 10, so this is 10 plus 20 that is 30 again. तो लास्ट वाली टर्म जो आपने निकालनी है, fourth term, that is a plus 4, n की जगह आप 4 लिखोगे and then d. So what's a? That is 10 plus 4 minus 1, that is 3. How much is d? That's 10 again. So the answer is 40. ठीक है, ये पार्ट फर्स्ट की चार terms, A one, A two, A three और ए फोर, ठीक है। नो पार्ट सेकंड में लिख रहा हूँ यहाँ पे, वहां पे भी एक गिवन आपके पास है a is negative 2 and d is 0, ठीक है। तो आप फिर से लिखोगे we know that a n, a sub n is equal to a, that's first term, plus n minus 1 into the common difference d. Now what will be a1? A1 will be a plus 1 minus 1 into d, that is a only. How much is a? आपने वो given है, that's a1 is negative 2, ठीक है। Now a2, a2 कितना आएगा? We will write a plus n की जगह 2, 2 minus 1 into d. Now how much is a? That is negative d plus it is 1 into how much is d? That is 0. So this is 1 into 0, that is 0, that is equal to negative 2 only. इसी तरीके से a3 आप निकालोगे, that is a plus 3 minus 1 into d, which is equal to, how much is a? That's negative 2 plus 3 minus 1, that's 2, into d, that is 0. So this is, and the last one is a plus 4 minus 1 into d. Now how much is a? That's negative 2. 4 minus 1, that is 3. How much is d? That is 0. So that's again. तो अब लिखोगे thus a1, a2, a3 and a4 are all same और इनका वैल्यू, ठीक है। ये रहा इसका दूसरा पार्ट। अब क्वेश्चन नंबर 2 जो है इसका हम, हम्म, पार्ट नंबर 4 मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है, and part number 5। Part number 3 आप करोगे, ठीक है। So I will write the part number 4, ठीक है। Now given is A, that is negative 1, and D is 1 by 2. तो हमने फिर से यहाँ पे कितनी टर्म्स निकालनी है? 4। तो आप लिखोगे we know that लैंग्वेज तो सेम रहेगी हर पार्ट में, ठीक है। We know that a n is equal to a plus n minus one into d. तो ए वन आपके पास जब आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे you will get a plus 1 minus 1 into d which is only equal to a, जो आपके पास आएगा negative 1. So a1 is negative 1, ठीक है। इसी तरीके से what's a2? A2 will be a plus 2 minus 1 d. A is negative 1 plus 2 minus 1 is 1 and d is 1 upon 2, ठीक है। Now negative 1 plus 1 upon 2 you will get negative 1 upon 2. इसी तरीके से आप a3 निकालोगे you will get a plus n की जगह 3n minus 1 d. A आपका नेगेटिव 1 है प्लस 3 माइनस 1 2 रहेगा और d आपका 1 बाई 2 है, ठीक है। तो ये नेगेटिव 1 2 और 2 जाएगा तो plus 1 is equal to 0, तो ए थ्री आपका 0 है। ना ए फोर क्या आएगा आपका, a plus 4 minus 1 d which is equal to how much is a, that is negative 1 plus 4 minus 1 that is 3, and what's d, 1 upon 2, that is negative 1 plus 3 upon 2. तो इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे it will be negative 2 plus 3 by 2 which is equal to 1 by 2, ठीक है। So thus a1 negative 1, a2 negative 1 half 2, a3 0, a4 1 upon 2. Now the last, uh, part जो मैं आपको दिखाऊंगा इसका, that will be the part number five, fifth. यहाँ पे a आपके पास है, a is given to be a negative 1.25 and d आपके पास है How much? D is negative 0.25, ठीक है। तो फिर से आप लिखोगे, आपने चार टर्म्स निकालनी है using this a and d. We know that a n is equal to a plus n minus 1 d, ठीक है। सो ए वन आपका आएगा a plus 1 minus 1 d, which is a only, and a आपके पास है ये चीज, ठीक है। Now a2 क्या आएगा आपके पास? A2 will be a plus 2 minus 1 d. Now how much is a? A is negative 1.25 plus 2 minus 1 is 1 into d, that is negative 0.25. तो ये कितना आएगा आपका? Negative 1.25, negative 0.25. So this will be negative 1.50, इनको ऐड करके, ठीक है। तो ये आपके पास A2 आ गया। अब A3 will be A plus n minus 1 d. तो A आपके पास फिर से 1.25 plus n is 3, d आपके पास है नेगेटिव 0.25, ठीक है, negative 1.25 plus 2 and then negative 0.25, ठीक है। नो ये आपको आना चाहिए, ये कितना आएगा? अब जिसको नहीं आ रहा है वो, ये तो पॉजिटिव है, नेगेटिव तो नेगेटिव आएगा, उसको मैं दिखा रहा हूँ। You can just convert it, 25 नीचे में आएगा सो डेसिमल की जगह 1 0 0, ठीक है। ये कितना बनेगा जब आप इसको चेक करोगे, it's negative 1.25 minus 25 ones are, and then this is 4, so it's 2 by 4, then you will just write 2 1 and 2 2, that's 1 by 2, that is 0.5, ठीक है। तो जो लास्ट आएगा ए थ्री आपका, that will be 0 plus 5, that is 0, 5 plus 2 that is 7, decimal अपनी जगह, and 1 plus 0 that is 1, तो आपके पास आएगा Oh, no, no, this is 5, 5, 5 plus 0, that's this, and, uh, 5 plus 2, that is 7, and then this is negative 1.75. ठीक है, now we need to find the last, uh, term of this A4. A4 आपके पास आएगा A plus 4 minus 1 and D. Now what is this? A आपके पास है negative 1.25 plus 3 times it is negative 0.25. Now this is negative 1.25. इसको आप मल्टीप्लाई करोगे नेगेटिव, this will be 0.75. जैसे मैंने आपको दिखाया वैसे आप फिर से इसको ट्राई करोगे। So the last one will be, you will get it equal to 2. ठीक है, आप इन दो को ऐड करोगे यू विल गेट। तो इस तरीके से ये आपके क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 2 का दूसरा पार्ट मैंने छोड़ दिया, वो आप ट्राई कर, करोगे, जिसको नहीं आएगा वो पूछेगा। ठीक है, थैंक यू।